नाक में दम कर दिया है आपके इस भारत जोड़ो यात्रा ने सुधांशु जी। सुबह से शाम तक आप लोग पीसी करके कुछ ना कुछ खोट रोज निकालते हैं। नाक में दम कर दिया, ये कांग्रेस पार्टी का दावा है, जवाब दीजिए।
देखिए, मेरा पहले से ही कहना था कि भारत जोड़ो यात्रा का भारतीय जनता पार्टी से कोई मतलब नहीं था। मुख्य विपक्षी दल के रूप में कांग्रेस की समाप्त होती हुई हैसियत को पुनर्स्थापित करने के लिए यह यात्रा थी, क्योंकि अचानक बहुत सारे विपक्षी दल में नेतृत्व करने वाले दावेदार उत्पन्न हो गए थे।
हाँ।
ममता जी हों, नीतीश कुमार जी हों, शरद पवार जी हों, केसीआर तेलंगाना वाले या नए नवेले अजब अलवेले केजरीवाल जी हों, तो उन सबको एक हैसियत दिखानी थी कि देख भाई, कश्मीर से कन्याकुमारी तक हम तो हैं, आप हैं कहां जनाब।
तो सबको आमंत्रित क्यों कर रहे हैं फिर?
एक हाँ, अब बता रहे, इसीलिए तो जो जो यात्रा अंतिम चरण में आई, अब असली उद्देश्य सामने आ गया। दिल की आरजू जुबा पे आई कि भाई अब तो कन्याकुमारी से कश्मीर तक देख लिया, अब आ जाओ मेरे झंडे तले अगर साथ रहना है। और यूं भी समझ लीजिए, राहुल गांधी जी ने आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौरवों का जिक्र किया था ना, तो महाभारत में भी एक युवराज था जिसकी सत्ता को येन केन प्रकारेण स्थापित करना था, और जब वो युद्ध हार गया था उसके बाद भी उसकी माता गांधारी पूरी तरह लगी हुई थी कि किसी प्रकार से वह साथ में आ जाए। तो आज इस आधुनिक युग के महाभारत में सारी कौरवी सेना को एकत्र करने का प्रयास किया जा रहा है हमारे अर्जुन यानी मोदी जी को परास्त करने के लिए। तो बात और कुछ नहीं है, केवल विपक्ष में अपना नेतृत्व स्थापित करना है। यह कांग्रेस की तमन्ना थी, वो सामने आ गई। और जहां तक अब भारत छोड़ो यात्रा में मैं एक, एक लाइन और कह दूं, ये मैं पूर्व में भी बोल चुका हूं, शुरू हुई केरल से तो उसको गले लगाया जिसने सड़क पे बीफ पार्टी की थी। तमिलनाडु में पहुंचे तो उन्होंने कहा कि वो पादरी जॉर्ज पुनैया जो कहता है कि मैं जूते इसलिए पहनता हूं कि भारत की गंदी धरती पे मेरा हाथ पैर न टच हो जाए। कर्नाटक पहुंचे तो उनके कार्यकारी अध्यक्ष ने कहा हिंदू शब्द गंदा है। तो महाराष्ट्र पहुंचे तो सावरकर जी के खिलाफ नफरत। फिर आगे बढ़े तो गांधीयंस विद गन कहने वाली आ, मेधा पाटकर जी, तो उनका परमानेंट जैसे यात्रा चलती ना, सुनिए सुनिए सुनिए, वो आ तो रहे हैं उसी पे।
और मंदिर मंदिर आरती कर रहे थे वो नहीं दिखा आपको? हाँ,
फिर क्या हुआ, एक सहबाला चलता है ना यात्रा में, तो वो था एक छत्तीस साल का छात्र जिसकी की ख्याति टुकड़े टुकड़े से जुड़ी हुई है। अब देखिए जाके पूजा करेंगे और फिर कहेंगे पुजारियों का देश नहीं है, क्योंकि बीच में एंटोनी साहब की एडवाइस आ गई कि भाई अल्पसंख्यक वोट तो है, मगर अगर हिंदुओं का वोट पाना है तो चंदन भी लगाना पड़ेगा, मंदिर भी जाना पड़ेगा, टीका भी लगाना पड़ेगा, तो बेचारों को वो भी करना पड़ा।
नाम तो लीजिए।
मगर अभी हकीकत यह है कि आपने जो दिखाया, कोई साथ में आने को तो तैयारी नहीं है। यानी इनके साथ वही वाली स्थिति है जो Delhi के आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के लिए थी कि उर्दू में हबीब कहते हैं दोस्त को और रकीब कहते हैं सरपरस्त को। इनको दोस्त चाहिए थे ताकि विपक्षी नेतृत्व के सरपरस्त बन सकें। तो राहुल गांधी जी की हालत ये हो गई कि न मैं किसी का हबीब हूं, न मैं किसी का रकीब हूं, जो बिगड़ गया वो नसीब हूं, जो उजड़ गया वो दयार हूं, जो किसी के काम न आ सका वो मैं एक मुश्त गुबार हूं।
दम है क्या इस बात में? और क्या ममता बनर्जी जिस तरह से मोदी को ललकार रही थी, नीतीश कुमार बार बार Delhi आ रहे थे, ये दिखाना कि हम ही हैं मुख्य विपक्ष, राहुल गांधी को ये यात्रा करनी पड़ी जो उनका पहला पॉइंट था। और दूसरा, आ क्यों नहीं रहे सारे साथ में?
देखिए, मुझे लगता है उन्नीस सौ नवासी के बाद देश में कोएलिशन गवर्नमेंट्स का ही राज रहा है और जितने पार्टियों के नाम आज bjp ले रही है कोस कोस के, कि वो कांग्रेस के साथ नहीं है, उनके सबके साथ bjp ने सरकार बनाई। सपा हो, बसपा हो, जेडीयू हो, ममता जी हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, शिवसेना हो, अकाली हो, लेकिन सब छोड़कर चले गए हैं इनको। दो दर्जन से ज्यादा पार्टियाँ 2014 के बाद bjp को छोड़कर चले गए। आज इनके साथ शिवसेना, bjp, शिवसेना का एक धड़ा, bjp नहीं, शिवसेना का एक धड़ा स्वाभाविक है, जो चाहे इनका प्रॉक्सी है और चाहे जैसे मर्जी वो बना है।
मान रहे हैं आप शिवसेना? हाँ ठीक।
उसके बाद आरएसएस और इनके दो व्यापारी मित्र, इसके अलावा इनके साथ कुछ नहीं बचा हुआ है। क्या ये सच नहीं है कि जो जो तीस तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस साल से पार्टियाँ इनके साथ थी, वो इनको अहंकारी बताकर क्या अब वो अटल बिहारी वाजपेयी जी की bjp नहीं रही और हम छोड़कर जा रहे हैं, इन्होंने हमारी पीठ में छुरा घोंपा है। क्या ये सच नहीं है? कौन साथ चला? ये तो बड़ी हृदयता की बात होती है कि अगर कोई व्यक्ति गलत भी रहा है, अगर वो सही रास्ते पर चलना चाहता है। क्या जिन लोगों ने मोदी जी को फेंकू कहा वो इनके विधायक नहीं? जिन लोगों ने मोदी जी को यमराज कहा क्या वो विधायक नहीं? इनके एक नेता जो Delhi में आजकल बड़ा हिंदू मुस्लिम करते घूमते रहते हैं, उन्होंने Delhi की विधानसभा में क्या-क्या शब्द कहे थे, क्या वो आज इनके पोस्टर बॉय नहीं? खैर, आज का वो विषय नहीं। हमने पहले दिन से अंजना जी तमाम लोगों को बुलाया।
हम्म।
ये कोई चिट्ठी नई बात नहीं जो सुधांशु भाई ने कहा कि अब असली पिक्चर सामने आ गई है, असली चेहरा। हमने तो पहले दिन से बुलाया कि जो हमारे मुद्दे हैं कि देश के अंदर सामाजिक विविधता जिस तरह से बढ़ाई है, जिस तरह से सामाजिक विद्वेष को भी इन्होंने द्वंद्व को बढ़ाया है, जिस तरह से आर्थिक विषमता बढ़ रही है, गरीब गरीब होता चला जा रहा है, महँगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, हमारी सीमाएँ सुरक्षित नहीं है, तमाम इन मुद्दों को लेकर जो भी लाइक माइंडेड पार्टीज हैं वो सब आए साथ। ये तो पहले दिन की प्रेस कॉन्फ्रेंस का आह्वान, ये चिट्ठी कोई नई तो नहीं। हमने तो सिविल सोसाइटीज को भी कहा कि आप भी साथ आइए, और वो सिविल सोसाइटीज जिन्होंने 2010 से लेकर 13-14 तक हमारी बिल्कुल पूरी तरह से हमारे माथे के अंदर कील ठोकी, वो लोग भी आज साथ चल रहे हैं। बात कर रहे हैं हैसियत बताने की, हैसियत तो उनकी आज भी जिन लोगों ने हमारी तहे दिल आलोचना की वो यात्रा में आगे चल रहे हैं हमसे। योगेंद्र यादव और तमाम लोग जिन्होंने तमाम के जो मुद्दे थे उस समय पर कांग्रेस ने ही जैसे पूरा सब कुछ गलत काम कर दिया हो, वो ऐसी उनकी अभिव्यक्ति थी, लेकिन आज वो आगे चल रहे हैं। हैसियत तो पूरे देश की bjp ने बता दी।
कि अगर दो व्यक्तियों को पावरफुल बना दिया जाए तो पूरे देश की अर्थव्यवस्था के घुटने टिकवाए जा सकते हैं। हैसियत तो bjp ने युवाओं को बता दी है कि हम चाहेंगे आरएसएस की चिट्ठी होगी तो नौकरी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। हैसियत तो तमाम संवैधानिक संस्थाओं की bjp ने बता दी है कि चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे आरबीआई हो, जो हमारे अंगूठे के नीचे रहेगा, जो हमारी पूजा करेगा, वो सफल होगा, बाकी अपने घर चले जाएंगे। तो हैसियत की बात कम से कम bjp ना करे। इन्होंने कहा आधी अधूरी एकता की बात आई कि साहब आधी अधूरी एकता है।
शुरुआती का हाँ जल्दी से। हम्म
हम तो कह रहे हैं कहीं पर भी कोई चीज सौ परसेंट तो सीधा होगी नहीं।
हम्म
अगर हम प्रयास भी कर रहे हैं कि देश के जो तमाम मुद्दे हैं उन पर विपक्ष एकजुट हो, हमने मुद्दों की बात कही। अभी तक कोई प्रधानमंत्री का कौन होगा कौन नहीं होगा 2024 अभी दूर है, लेकिन bjp का विद्वेष जो है जिस दिन से यात्रा चली है, क्योंकि एक्सपोज होते जा रहे हैं, तमाम मुद्दे जनता के बीच में जा रहे हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से और डायरेक्ट संपर्क के माध्यम से लाखों लोग साथ चल रहे हैं। पहले कहा कि ये उत्तर भारत में आएगी तो यात्रा फेल हो जाएगी, ये उत्तर भारत में आई तो यात्रा नहीं, ये पूरा काफिला बना और काफिला से अभी आंदोलन का रूप ले लिया।
हम्म
मुझे लगता है कि bjp के पेट में दर्द होना बिल्कुल वाजिब है और bjp की नींद हराम है। इनकी जो फेक न्यूज की फैक्ट्री है वो दिन रात काम कर रही है, लेकिन अब जनता इनकी नहीं सुन रही।
ठीक है।